राजद के JDU को दिए गए ऑफर पर बीजेपी कोटे के मंत्री नीरज बबलू का बयान। राजद के मुँह से पानी टपक रहा है, राजद चाहती है कैसे भी पैर हाथ पकड़कर सरकार में आ जाएँ। नीरज बबलू ने कहा, सभी मंत्री मुख्यमंत्री की बात मानते हैं, राजद का आरोप गलत है। एनडीए सरकार पूरी तरह इंटैक्ट है, नीतीश कुमार आज भी नेता हैं, कल भी रहेंगे। राजद जो सपना रात में देखती है वो दिन में कभी पूरा नहीं होगा। राजद सपना देखती रहेगी सरकार में आने के लिए। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के इशारे पर सरकार चल रही है और आगे भी चलेगी।
क्या इशू है?
राजद का कहना है सर कि जो मंत्री, विधायक, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की बातों को नहीं मानते हैं, उन्हें बर्खास्त कर देना चाहिए और उन पर कार्रवाई होनी चाहिए। और सीधा तौर पे राजद ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को ऑफर दिया है।
खुला ऑफर दे दिया है कि आप हमारे साथ आए, अगर कोई भी बात होगी तो हम आपके साथ खड़े हैं।
हाँ हाँ हर परिस्थिति में।
इशारा बीजेपी पर है सर।
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि राजद वालों के जी से पानी टपक रहा है कि कैसे कूद फान करके पैर हाथ पकड़ करके सरकार में आ जाए, जो कहीं से संभव नहीं है। और जहाँ तक मंत्रियों के बात नहीं मानने की सवाल है, तो कोई ऐसा मंत्री नहीं जो माननीय मुख्यमंत्री जी के बातों को नहीं मानते हैं। हमारा एनडीए सरकार पूरी तरह इंटैक्ट है और हमारे नेता नीतीश कुमार जी बिहार में हैं और वो हमारे नेता रहेंगे और सभी मंत्री उनके एक एक बातों को मानते हैं, कहीं से कोई संदेह भी नहीं है। और राजद वाले का ये सपना रात में जो देखते हैं वो दिन में पूरा होने वाला नहीं है, इसलिए वो सपना देखते रहे फिर से सरकार में आने का।
लेकिन
और नीतीश कुमार जी मुख्यमंत्री हैं, आगे भी रहेंगे।
नहीं, जातीय जनगणना को लेकर और जिस तरीके से विशेष राज्य की मांग को लेकर आपके और JDU के स्टैंड नहीं मिल रहे तो सीधा तंज
जाति जनगणना JDU के बीच
देखिए, कोई ऐसा फ्रंट नहीं है, पूरी तरह हर व्यक्ति और हर दल स्वतंत्र है अपने अपने एजेंडे को लेकर के।
आप लोगों पर है।
उनका एजेंडा है, हम लोग भी मानते हैं एजेंडा अपना अपना रहना चाहिए। विचारधारा की लड़ाई है वो चलती रहनी चाहिए, सब लोग स्वतंत्र हैं, लेकिन नेता हमारे नीतीश कुमार जी हैं, इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है। जिस तरह का वो चाहेंगे सरकार चलेगी उनके इशारे पे, उनके कहने पे सरकार चल रही है। सारे एमएलए सारे मंत्री उनके कहने से चलते हैं और ये एजेंडा तो अपना अपना रहता है, एजेंडा चलता रहेगा। ये स्वतंत्रता हमारे एनडीए में है कि अपना अपना एजेंडा आप रख सकते हैं। एजेंडा हम लोग का भी है, हम लोग हम लोग भी डिमांड करते रहते हैं कि जनसंख्या नियंत्रण कानून बने तो होगा, जब जिसका एजेंडा है, जब सरकार ऊपर चाहेंगे केंद्र के लोग, वो होगा, पूरा
नहीं,
उपेंद्र कुशवाहा
होगा।
उपेंद्र कुशवाहा ने भी कह दिया
ने साफ शब्दों में कह दिया है कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में जाति जनगणना होगा, जिन्हें मंजूर होगा वो हमारे साथ रहेंगे, जिन्हें नहीं।
आगे देख ले, यानी कि
ठीक है, बिल्कुल है, वो चल रहा है, उस पर बातें चल रही है, केंद्र में मैसेज दिया गया है, केंद्र के लोग जैसा फैसला लेंगे वो उस पर काम होगा।
अच्छा, बिहार में
ऐसा कहीं कोई कन्फ्रंटेशन की कहीं कोई बात ही नहीं है। जो विरोधी अपना जी से लार टपका रहे टपकते रह जाएगा, कोई सपना पूरा नहीं होगा उनका।
ऑल पार्टी मीटिंग में शामिल हुईएगा आप लोग बिहार में जो होने वाली है?
क्योंकि अभी तक
बिल्कुल ऑल पार्टी मीटिंग में शामिल लोग हो ही रहे, पहले भी हुए हैं, जब जरूरत पड़ेगा, जब माननीय मुख्यमंत्री चाहेंगे सब लोग शामिल होंगे।
सहमति नहीं दी गई अभी तक बीजेपी की तरफ।
नहीं नहीं, बिल्कुल ऐसा कुछ नहीं है, जो हमारे केंद्र के नेता फैसला लेंगे वो होगा और मुझे लगता है कि नीतीश कुमार जी हमारे नेता हैं और आगे भी रहे।
बिहार में मतलब आप लोग केंद्र के फैसले के बाद डिसीजन लेंगे।
नहीं, डिसीज़न यहाँ तो जब तक नीतीश कुमार जी जो चाहेंगे वो होगा और बाकी केंद्र में जो जिस तरह का फैसला होगा, जिस तरह का बात यहाँ आएगा निर्देश वैसा काम होगा।